दिल्ली के तथा कथित शराब घोटाले में दो साल से CBI और ED की जाच चल रही है इस दो साल में बार बार चाहे लोवर कोट हो, चाहे हाई कोट हो, चाहे सुप्रीम कोट हो एक सवाल बार बार उठा है कि मनी ट्रेल कहां है, पैसा कहां गया ऐसा कहा गया कि शराब को और कारोबारियों को मुनाफ़ा पहुचा, बहुत जादा मुनाफ़ा पहुचा लेकिन अगर उन्हें मुनाफ़ा पहुचा, तो उन्होंने किसको रिशुद दी, उन्होंने किसको पैसे दिये क्योंकि दो साल की जाँच के बाद, सैक्डों रेड के बाद, हजारों लोगों को क्वेश्चन करने के बाद आम आदमी पार्टी के किसी भी नेता, किसी भी मंत्री, किसी भी कारिकर्था के पास से एक रुपे की भी प्रोसीड्स ओफ क्राइम की रिकवरी नहीं हुई आज तक आम आदमी पार्टी के किसी भी नेता के पास प्रोसीड्स ओफ क्राइम का इस मनी ट्रेल का एक रुपया भी नहीं मिला और ये सवाल बार बार सुप्रीम कोट ने भी कोट में पूछा और अपने आदेश में भी लिखा के मनी ट्रेल कहां है अर्विंद केजरिवाल जी को दो दिन पहले इसी तथा कथित शराब गोटाले के तहत गिरफतार किया गया है अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी सिर्फ एक व्यक्ति के बयान के आधार पर है ये व्यक्ति कौन है इस व्यक्ति का नाम है शरत चंद्र रेड़ी शरत चंद्र रेड़ी और अबिंदो फार्मा करके एक बहुत बड़ी दवाईयां बनाने के कंपनियों के मालिक हैं इनके पास कई और कंपनिया भी है जिसमें से दो प्रमुक कंपनिया है एपी एल हेल्थ के और यूजिया फार्मा शरत चंद्र रेड़ी जी को भी दिली की एकसाइस पॉलिसी में शराब के कुछ दुकाने मिली उनको कुछ जोन मिले शरत चंद्र रेड़ी को 9 नवंबर 2022 को क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया गया और शरत चंद्र रेड़ी ने साफ साफ कह दिया कि मैं कभी अर्विंद केजरीवाल से मिला नहीं मेरी उनसे कोई बात नहीं हुई मेरा आम आदमी पार्टी से कोई लेंदेन नहीं है जैसे ही उनोंने कहा कि मैं अर्विंद केजरीवाल से मिला नहीं उनको तुरंट अगले दिन इडी द्वारा गिरफतार कर लिया गया, कई महीने जेल में रहने के बाद एक दिन शरत रेड़ी जी ने अपना बयान बदल लिया, शरत रेड़ी जी कहते हैं कि मैं हरविन के एजरिवाल जी से मिला भी, शरत रेड़ी जी कहते हैं कि मेरी उनसे शराब घोटाले पे बात भी हुई और जैसे ही शरत रड़ी ये कहते हैं उनको जमानत भी मिल जाती है एडी के द्वारा लेकिन ये तो सिर्फ बयान है पैसा कहां है मनी ट्रेल कहां है क्योंकि बीजेपी और उनका राइट हैंड इंफोर्समेंट डिरेक्टरेट तो बारमार कह रहे हैं कि शराब गोटाल कारों ने इस पैसर को भ्रष्टा चार में इस पैसे को रिश्वत के तौर पे दिया लेकिन ये तो शरत चंद्र रड़ी का सिर्फ बयान है जिसके अधार पर अर्विंद केजरीवाल को गिरफतार किया गया है मनी ट्रेल कहां है मैं बताती हूं आपको कि मनी ट्रेल कहां है ये हैं मनी ट्रेल शरत चंद्र रड़ी की कंपनियों द्वारा दिया गया इलेक्टोरल बॉंड्स में भारतिय जनता पार्टी के बैंक अकाउंट में पैसा आज ये मनी ट्रेल पूरे देश के सामने आ गई है के शरत चंद्र रड़ी और अबिंदो फार्मा का मालिक एपी एल हेल्थ केर का मालिक यूजिया फार्मा का मालिक शराब का कारोबारी उसने साड़े चार करोड रुपे के इलेक्टोरल बॉंड्स दिये एक्साइस पॉलिसी के बनने के दौरान भारतिय जनता पार्टी को उसके बाद गिरफतार होने के बाद पच्चपन करोड रुपे के इलेक्टोरल बॉंड्स दिये भारतिय जनता पार्टी को तो जिस मनी ट्रेल की पिछले दो साल से तलाश हो रही थी आज वो मनी ट्रेल सामने आ गई है के आखिर कर शराब के कारोबारियों ने पैसा किसको दिया पैसा कहां गया और पैसा कब गया तो अब मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को चैलेंज कर रही हूँ मैं उनके राइट हैंड इनफोर्समेंट डिरेक्टरेट को चैलेंज कर नहीं हूँ के आज शराब घोटाले की मनी ट्रेल मिल गई है सारा पैसा भारतिय जनता पार्टी के बैंक अकाउंट में गया है तो इनफोर्समेंट डिरेक्टरेट भारतिय जनता पार्टी को आरोपी बनाए और enforcement डिरेक्टरेट भारतिय जनता पाटी के राष्ट्र अध्यक्ष जेपी नड़्डा को गिरफतार करे क्यूंकि अब पहली बार excise policy के मामले में आधिकारिक money trail सामने आ गया है और ये money trail सीधा शराब के कारोबारियों से भारतिय जनता पाटी के bank account में गया है अब मैं चाहूंगी कि सौरभ भारदवाज जी और detail में इस बार को रखी नवश्कार साथियों जब से electoral bond के बारे में सुप्रीम कोट में चर्चा हुई सब लोगों के सामने हैं कि भारतिय जनता पाटी केंद्र सरकार SBI election commission सब कोशिश कर रहे थे electoral bond किस company ने किस पार्टी को दिया यह जाच जो है यह सुप्रीम कोट ना करे और यह details बाहर आए मगर जब से यह details बाहर आई हैं बहुत serious questions भारतिय जनता पाटी से उठते हैं और मैं आपको date wise बताऊंगा ताकि हर एक साधारन आदमी को समझ में आ जाए कब कहा गया कि और बिंदो फार्मेसी और उसके डिरेक्टर money laundering कर रहे हैं money laundering कर रहे हैं का मतलब तो ब्रस्टा चार कर रहे हैं ED कह रही है कि वह ब्रस्टा चार कर रहे हैं जो company money laundering कर रही है जो आदमी money laundering कर रहा है आपकी ED उसको चापा मार रही है आपकी ED उसको गिरफतार कर रही है वो company आपको चंदा दे रही है और एक दो नहीं 69.5 करोड साड़े 69 करोड रुपे का चंदा भारतिय जन्ता पार्टी ने लिया है उनके एकाउंट से इनके एकाउंट में आया है सबूत हैं सुनिए नवंबर से पहले नवंबर2001 से पहले की बात बतानी ज़रूरी क्योंकि नवंबर2020 में यह पॉलिसी आई और इस पॉलिसी के अंदर ID का का अरूप है कि शरत्चंदर न्यजी और उन संसलित कंप नियों को दिली के अंदर पांच जोन मिले लिकर वेंट्स के बहुत बड़ी बात है यह एलिगेशन है यह पॉलिसी नमंबर दोहजार इकीस में आई तो जब यह पॉलिसी चल रही थी उस दोरान यानि की 5 जनवरी 2022 को यह पॉलिसी उस वक्त रन कर रही थी इनके पास पांच जोन थे उस दोरान और ब बीजेपी ने वह bond in cash करा लिए, अब ये सबूत आ गए है कि भारतिय जनता पार्टी ने ये पैसा ले लिया है, उसके कुछ दिनों बार जुलाई में और बिंदो फार्मा ने देड़ करोण रुपे की bond खरीदे, जुलाई 2022 में ही बीजेपी ने वह bond in cash करा लिए और बिंदो फार्मा का पैसा आ गया, अभी तक और बिंदो फार्मा के ओपर कोई मुकदमा नहीं चला है, ठीक है, अब इसके बाद आते हैं, नवंबर में, अब आपको मालूमी है कि जुलाई के अंदर ये पॉलिसी 2022 में वापिस आ गई, सरकार ने वो पॉलिसी वापिस ले दी, और ये बात होने लगी, सब जगे मुकदमे दर्ज होने लगे, CBI के मुकदमे दर्ज हो गया, कि ये जो कंपनिया है, ये अब रडार में है, इनके उपर जाच चल रही है, अब आप सुनिए कि 9 नवंबर को 2022, ED शरचंद्र रेड़ी को बुलाती है, शरचंद्र रेड़ी कहते हैं कि मैं अर्विंद किज्रिवाल से कभी नहीं मिला, कोई पैसे का कोई लेंदेन नहीं है, कोई सवाल है नहीं उखता, अगले दिन 10 नवंबर 2022 को शरचंद्र रेड़ी को ED गिरफ्तार कर लेती है, अब सुनिए, ED की गिरफ्त में है शरचंद्र रेड़ी, गिरफ्तार हो चुके हैं, 10 नवंबर 2022 को गिरफ्तार हुए हैं, 15 नवंबर 2022 को और बिंदो फार्मा पांच करोड रुपे के बॉन्ड खरीद के बीजेपी को देता है, अब ये साफ है, आपके पास वो आदमी है, उसका डिरेक्टर आपके पास अंदर है जेल में, PMLA में, म पांच करोड रुपे उस कंपनी से बारते जंता पार्टी ने बॉन्ड में ले लिए, अब आगे सुनिए, ये भी इन कैश करा लिए गए, इसके बाद 6 जनवरी 2023 इस वक्षरच चंद्र रेड़ी जेल में है, पांच करोड रुपे देने के बाद भी जेल में है, शरच चं किंग पिन है, जो कल अर्विंद केशरिवाल जी को किंग पिन बताय जा रहा था, वो 6 जनवरी 2023 में शरच चंद्र रेड़ी थे, उनको किंग पिन बताया गया और उनके खिलाफ चार्चीट डायर कर दी गई, और बताया गया ये सबसे बड़े बेनिफीशरी है, जैसे कल अर्विंद केशरिवाल जी को बताया कि ये किंग पिन भी है और बेनिफीशरी भी है, ये शरचंद्र रेड़ी थे एक साल पहले, अब फिर जनवरी 2020 में जब इनकी बेल की सुनवाई शरचंद्र रेड़ी की हो रही थी, अभी वो जेल में है, तो उन्होंने ED पे आरोप लगाया, कि ED के लोग उनके उपर फोर्स का इस्तमाल करके, बल का इस्तमाल करके उनसे जूटी स्टेटमेंट लेना चाहते हैं और उनके एमप्लोईज को भी डराया धमकाया जा रहा है, ये हमारा नहीं, शरचंद्र रेड़ी का आपनी बेल के अंदर स्टेटमेंट है, कि मुझको दबाव डाला जा रहा है कि जो ED कह रही है, प्री डिक्टेटेट स्टेटमेंट मैं दूँ ये जनवरी 20, 2023 की बाद है, अब 6 महीने बीचते हैं, आदमी जेल के अंदर सड़ रहा है, करोड़ पती बाप का बेटा, कई बड़ी-बड़ी कंपनियों का मालिक जेल मे अप्रेल आ गया, अप्रेल के अंदर अब आप देखें क्या होता है, अप्रेल के अंदर करीब 6 महीने बाद शरच चंदर ने डी स्टेटमेंट दे देते हैं कि हां मैंने 100 करोड रुपे दिये, 6 महीने बाद कई बार स्टेटमेंट देने के बाद ये उन्होंने स्टेटमे पर दबाव डाल रही थी कहने के लिए जो कि उन्होंने इह बताया वो उन्होंने आखिरकार कह दिया उन्होंने ये बात आखिरकार कह दी अप्रेल दोजार तेईस में अब मई आ गया मई में उनकी एप्लिकेशन अब हाई कोट के अंदर लगी कि मेरी पीट में बहुत दर्द चल रहा है इडी ने कि आसाब इनके पीट पे बहुत दर्द है लेहाजा इनको बेल दे जाए पीट में दर्द पर हमारे आख ऑ।창 से छुटि नहीं मिलती ls मिलती है किसी को पीट में दर्फ पे ऑफिस से चुटी आप सब कैमरा में हैं सब लोग हैं पतरकारे यहाँ पर कौन इडिटर देता होगा इडी ने इनको बेल दे दी आठ मही 2023 को और जैसे ही बेल मिली पंची अजाद हुआ जून 2023 को कहा गया सरकारी गवाबने शरत चंदर रिड़ी मतलब शरकार की शरन में आगए अब जब शरन में आ गए जैसे जो भी शरन में आता है फिर वो प्रशाद चढ़ाना पड़ता है पिर आप प्रशाद की कहानी सुनिए जून 2023 में शरत चंदर रेड़ी अप्रूवर बन जाते हैं और नवंबर 2023 में जब सरकार को पता है कि ये मनी लॉंडरिंग का आरूपी है इसने तथाकतित तौर पे 100 करोड रूपे की रिश्वत दी ये जेल में था उस आदमी से उसकी क कंपनी और बिढ़ो फार्मा और उसकी दो सिडियिस से 50 करोड रुपिया भारतिय जंता पार्टी ने लिए, 50 करोड रुपिया च्छोटा-मोटा नहीं है कि कोई 50,000 रुपिय डाल गया प्लीज लेलो 50 करोड रुपिय के प्लीज लेलो किस से कौन क्या ले रहा है किसी को बताना नहीं था कानून मना दिया था देश में कि कौन सी कंपनी किस से पैसा ले रही है कौन सी कंपनी किस पार्टी को पैसा दे रही है कानून है देश का कि अब किसी को नहीं बताया जाए सुप्रीम कोट ने एक पेटीशन को डिसाइड किया और आम ट्विस्ट करके हाथ मरोल के केंदर सरकार की ये लिस्ट जो है डलवाई ये लिस्ट डलती है 21 मार्च 2024 परसों शाम को साड़े 6 बजे 7 बजे इडी अरविन केजरिवाल जी के घर में आज नौ बजे अरविन केजरिवाल जी गिरफतार ये चल रहा अधिस देश के लिदर क्यों चल रहा है इस सब समझते हैं क्योंकि कल 21 तारिक को भारतिय जनता पार्टी की पोल खूल गई तो ऑब ये तो भार्तिजन्ता पार्टी वाले ये पार्ट हमें इतने दिनों से पढ़ा हования मीडिया वालों को пыт mieć कि अगर पैसा पॉलिटिकल पार्टी के पास आज आए तो भी आरूपी बनती है यह तो भार्तिय जनता पार्टी के ही सारे के सारे जो है प्रवक्तत हमें एक साल से समझा रहे हैं संवित पात्रा जी वो जो है भाटिया जी एड्वोकेट साहब स्मृति इरानी जी तो अब आतिशी जी ने बता दिया कि 69.5 करोड रुपिया कि इन कंपनियों से भार्तिय जनता पार्टी को मिला है स्टेट बैंक और इंडिया ने बताया है इलेक्शन कमिशन की वेब साइट पर पढ़ाया को इस सबूत की जरूत नहीं है जिसमें 55 करोर रूपया वो है जब वो आरोपी बन गया था जब भारतिय जनता पार्टी की केंदर सरकार को पता चल गया था और पूरी दुनिया को पता चल गया था कि वो money laundering का आरोपी है उसके बाद भी इनों ने उससे 55 करोर रूपय ले लिया तो जैसा कि आतिशीज ने कहा इस मामले में क्योंकि money trail सीधे तोर पे भारतिय जनता पार्टी में जा रही है proceeds of crime सीधा सीधा भारतिय जनता पार्टी तक पहुँच रहा है लेहाजा भारतिय जनता पार्टी को इस इसी केस में आरोपी बनाना चाहिए और जिस तरी से अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफतार किया गया क्या का है कि बहुच जिस पार्टी को फायदा मिला उसके एक अन्वीनर है तो अब भारतिय जनता पार्टी को फायदा मिला उसके अन्वीनर कौन है आप जानते है उनको भी वही एडी जो है उनकी भी करें और अगर पूस्ताज में वो सहयोग नहीं करते तो उनको भी ग्रफतार किया जाए और भारती जनता पाकी बारूपी बनाया जाए